कि सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले हेलो दोस्तो मैं आज दुबे सौध करता हूँ आपको अपने यूट्यूब चैनल जश्डॉग पर तो फ्रेंड्स काफी दिनों से मेरे पास कमेंट आ रहते हैं कि सर यह बताएं कि फीमेल डॉग डिलेवरी के बाद या मेटिंग के बाद कितने दिनों के बाद दुवारा ही है तो यह डिपेंड करता है कि आपने अपनी फीमेल डॉग की मेटिंग कराई है तो क्या उसने कंसीव किया या फिर वह खाली चली गई अगर वह मेटिंग के बाद खाली चली गई है आइमिन अगर उसने बच्चे नहीं दिये हैं तो यह डूरेशन कम हो सकता है लेकिन जिन्होंने पपी कंसीव किया है और सेफली पपी डिरेवर्ड किया है तो जानने के लिए करप्राइब वीडियो में बने रहे हैं के पास सबसे पहले जाएं तो चलिए बिना किसी देरी के सुरू करते हैं यह मेरी फिमेल डॉप लूशी है जैसा कि आप जानते हैं पिशली वीडियो मैंने इसका अप्लोड किया था इसका वीडियो और यह आज इसका तीसरा दिन है हीट का अभी मैं आपको शुरू भी करूंगा कि फिमेल डॉपर हीट पर है और ब्लड डिस्चारज कर रही है तो होता क्या है जब फिमेल डॉप की मेटिंग होती है और वो पपी डिलिवर्ट करती है तो उसके बाद नॉर्मली जो फिमेल होती है वो 6 मंते से 7 मंत के बीच में हीट पर आ जाती है जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पर मैंशू कर रहा हूं आपको फिमेल डॉपर हीट पर है आपको दीख भी रहा होगा यह ब्लेड डिस्चार्च कर रही है तो चलते हैं नॉर्मली 6-7 महिने लगते हैं फिमेल डॉप को दुबारा हीट पर आने के लिए हीट से बच्चे देने के बाद से अगर आप काउंट करेंगा तो चार से पांच मेने बाद आपकी फिमेल यह इसका लाश्ट टाइम का लिटर था दस बच्चोंगा आप फोटो में सो कर सकते हैं और इसने पपी डिलिवर्ड किये थे 8 मार्च को और जैसा कि आप देख सकते हैं आज 3 अगस्त है और इस हिसाब से यह साथ मेने भी हीट पे आ गई जैसा किया बच्चे देख सकते है तो मिनमम 6-7 मेने में फीमर डॉग इट पे आजगती है आशा करता हूं को आपको अपके कमेंट का जवा मिल गया होगा अगर यह वीडियो आपके लिए थोड़ा भी हल्पूल था तो क्रप्या इस वीडियो को लाइक करें सेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को तब तक के लिए जय हिंद जय वाहाँ मिलते हैं लेक्स बीडियों करें लेक्स बीडियों करें